जय हिंद दोस्तों, आज से कुछ दिनों पहले एक सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया था और वो जजमेंट जो था संबंधित था Two Finger Test से, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने Two Finger Test को जो था टोटली बैन कर दिया। क्या किया? टोटली बैन कर दिया। तो उस समय मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर ही कम्युनिटी पोस्ट में एक पोस्ट डाला, एक क्या बोलते हैं उसको, एक पोल डाला और उसमें मैंने पूछा था कि क्या सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला था अच्छा है ख़राब है। एक ऑप्शन उसमें ये भी था कि हमें नहीं पता है कि ये Two Finger Test क्या होता है। तो उसमें मात्र 33% लोगों ने ऐसा लिखा कि सुप्रीम कोर्ट ने बहुत अच्छा काम किया। बाकी जो 67% लोग थे उन लोगों ने उस पोल पे पोल किया कि मतलब हमें नहीं पता कि आखिर Two Finger Test होता क्या है। तो आज मैं देख रहा था तो सोचा कि क्यों ना मैं आप लोग को इस बात से अवगत कराऊं कि क्या होता है आखिर Two Finger Test, जो कि अब नहीं होगा। सुप्रीम कोर्ट ने कोर्ट ने इसको टोटली बैन कर दिया है कि Two Finger Test किसी भी हालत में नहीं होगा। तो सबसे पहले इसको हम जानेंगे Two Finger Test होता क्या है। देखिए, Two Finger Test में क्या होता था कि जब कोई महिला या लड़की, कोई भी मतलब महिला लड़की का जब रेप होता था, जब बलात्कार होता था, तो जब वह इसका शिकायत थाने में करती थी, एफआईआर करती थी, तो इस बात की जांच करने के लिए कि क्या इस महिला के साथ या इस लड़की के साथ रेप हुआ है या नहीं, ठीक, इस बात की जांच करने के लिए इस Two Finger Test को किया जाता था। और ये होता कैसे था, तो इस टेस्ट में जो डॉक्टर होते थे, डॉक्टर उस महिला के योनि में या फिर कह सकते हैं प्राइवेट पार्ट में अपने दो उंगलियों को पुश करते थे और वो चेक करते थे कि क्या यह सच में मतलब इस स्त्री के साथ है, इस महिला के साथ रेप हुआ भी है या नहीं। तो जैसा कि आप जानते होंगे कि हमारे भारत में, और सिर्फ हमारे भारत में नहीं, दुनिया के तमाम जो सभ्य देश हैं उन देशों में ऐसा एक, ऐसा माना जाता है कि भले ही हज़ार अपराधी छूट जाए, सौ अपराधी छूट जाए, लेकिन एक भी निर्दोष को सज़ा नहीं होना चाहिए। तो इस बात को मानते हुए इस चीज़ को किया जाता था कि भले कोई मतलब दोषी छूट जाए लेकिन किसी निर्दोष को सज़ा नहीं होनी चाहिए। तो इस बात को लेकर लोग मतलब ये Two Finger Test हुआ करता था, जिसमें डॉक्टर लोग ये चेक करते थे कि इस महिला के साथ रेप हुआ है या नहीं। यदि अगर डॉक्टर को ऐसा लगेगा कि उस महिला के योनि में सूजन टाइप का है तो फिर वे उसको मानेंगे कि इसके साथ रेप हुआ है, और नहीं तो मानेंगे कि इसके साथ रेप नहीं हुआ है। तो फिर आखिर क्या कारण था कि सुप्रीम कोर्ट ने इसको बैन कर दिया? तो सबसे पहले आप तो खुद सोच के देखिए, एक इंसान होते हुए कि ठीक है, अगर मान लीजिए कोई गलत आरोप लगा रहा है तो तो सही बात है भाई, गलत आरोप लगा रहा है तो फिर नहीं होना चाहिए किसी को सज़ा। लेकिन अगर किसी महिला के साथ रेप हुआ हो और फिर उसके बाद उसकी मतलब प्राइवेट पार्ट में कोई उंगली डाले और चेक करने के लिए कि रेप हुआ है कि नहीं, तो आप खुद सोच कर देख सकते हैं कि अपने आप में कितना मतलब ऐसा लगेगा उस महिला के लिए कि फिर से उसके साथ वो कृत्य को दोहराया जा रहा है। तो ये कारण था। और क्या क्या कारण थे तो देखिए, सबसे पहला एक और कारण बताता हूँ आपको। आप यहाँ पे देख रहे होंगे आर्टिकल 21 लिखा गया है, यानी कि अनुच्छेद 21। हमारे भारतीय संविधान का अनुच्छेद 21 क्या कहता है? कहने के लिए तो बहुत कुछ कहता है, लेकिन एक बात यह भी कहता है कि इंसान को गरिमापूर्ण जीवन जीने की स्वतंत्रता है। अब किसी महिला के साथ एक तो रेप हुआ, उसके बाद या तो आप अपना इस वर्जिनिटी टेस्ट कराना है तो इस तरह से कराइए Two Finger Test से, वरना आप अपना कंप्लेन वापस ले लीजिए, हम मानेंगे ही नहीं। तो एक तो उसके साथ रेप हुआ और उसके साथ ये जो कृत्य किया जाएगा, मान लीजिए Two Finger Test किया जाएगा, तो एक तरह से उसके मर्जी के खिलाफ ही होगा, तो उसमें इसमें उसकी गरिमा रही कहाँ? तो ये तो इसका उल्लंघन करता था आर्टिकल 21 का, कि उस स्त्री के पास गरिमापूर्ण जीवन नहीं रहा भाई, क्योंकि वो उसके मर्जी से नहीं हो रहा है। अगर मर्जी से होगा, अगर मर्जी से नहीं कराते तो फिर अपना कंप्लेन वापस ले ले, कोई दिक्कत नहीं, उस पर कार्रवाई ही नहीं होगी। तो यहाँ एक प्रॉब्लम आता था, गरिमापूर्ण जीवन की मतलब स्वतंत्रता उसको नहीं मिलती थी, तो ये कारण ये था। और कारण क्या था देखिए, फेलियर, फेलियर भी इसमें फेलियर की संभावना थी और हुआ भी था। झारखंड में एक केस था, केस का एग्जैक्ट मुझे नाम याद नहीं है, तो उस केस में एक ऐसा हुआ था कि उस महिला के साथ रेप हुआ था और इस Two Finger Test के बेस पर उस उन अपराधियों को मतलब सज़ा नहीं मिला, उनको बरी कर दिया गया। तो इसमें फेलियर की संभावना है। अब आप सोच रहे होंगे फेलियर की संभावना कैसे है, तो देखिए इसमें भी संभावना है। जैसे कि मान लीजिए कोई महिला हो, शादीशुदा हो और वो डेली रिलेशनशिप में किसी के साथ रहती हो, या फिर या तो शादी हो, जो शादीशुदा होगी वो तो डेली रिलेशनशिप में रहेगी, या फिर ऐसे भी आजकल मतलब बिना शादीशुदा के भी लोग रिलेशनशिप में रह रहे हैं, तो इसमें संभावना है कि वह महिला किसी पुरुष के साथ शारीरिक संबंध के लिए हैबिचुएट मतलब हैबिचुएटेड है। तो उस स्थिति में अगर मान लीजिए वो कोई स्त्री है किसी पुरुष के साथ शारीरिक संबंध में रह रही है, तो ऐसा संभावना है कि अगर उस डेली रिलेशनशिप में रह रही है और एक दिन मान लीजिए किसी के साथ उस, उसने किसी ने उसके साथ रेप कर दिया, तो इसकी प्रबल संभावना है कि उसके प्राइवेट पार्ट में, चूँकि मैंने शुरू में आपको बताया कि उसके प्राइवेट पार्ट में सूजन टाइप का हो जाता है, तो जब वो डेली रिलेशनशिप में रह रही है तो ये बात की पूरी संभावना है कि उसकी जो योनि होगी, जो प्राइवेट पार्ट होंगे, उसमें सूजन नहीं आएंगे। तो तो फिर यहाँ पे जो दोषी होगा वो तो छूट जाएगा। तो इसकी फेलियर की भी संभावना थी, इस ये कारण भी था। ठीक, तीसरा कारण देखिए, फेलियर तो आपने समझ लिया। तीसरा कारण था नॉन साइंटिफिक रीजन। इसमें नॉन साइंटिफिक रीजन भी था। अब नॉन साइंटिफिक रीजन क्या था तो उसको समझने का प्रयत्न करते हैं। नॉन साइंटिफिक में देखिए, इसमें कोई साइंस नहीं काम करता भाई, इसमें कौन सा साइंस काम करेगा, कोई साइंस नहीं, साइंस काम नहीं कर रहा है। इसमें तो आप अपने अनुभव के आधार पर जो भी बताइएगा बताइएगा। जैसे मान लीजिए आप अल्ट्रासाउंड करते हैं, एक्सरे करते हैं, तो इसमें साइंस काम कर रहा है। लेकिन अगर आप ये कर रहे हैं तो इसमें कोई साइंस नहीं काम करेगा, आप अपने अनुभव के आधार पर बताइएगा। तो यहाँ पे कोई प्रूफ आपके पास नहीं है, सटीक प्रूफ। ठीक, तो ये भी कारण था कि नॉन साइंटिफिक था। और नॉन साइंटिफिक था, लेकिन जब कॉलेज में पढ़ाया जाता था तो लोगों को इस Two Finger Test के लिए मतलब उसमें पढ़ाई की जाती थी, पढ़ाया जाता था। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इसको भी इससे निकाल दिया जाए सिलेबस को, कि Two Finger Test के विषय में मतलब लोगों को ट्रेनिंग दिया जाए, इस सिलेबस से ही हटा दिया गया है, अब नहीं रहेगा जो मतलब मेडिकल की जो छात्र पढ़ाई करते हैं उसमें, तो इसलिए इसको इसमें हटा दिया है। अगला देखते हैं मेंटल हैरेसमेंट। ये तो मैंने आपको शुरू में ही बताया कि सोच लीजिए जब किसी महिला के साथ एक बार इस तरह का कृत्य हुआ और फिर उसी तरह का कृत्य उसकी मर्ज, वो भी तो उसके मर्जी के खिलाफ ही ना हो रहा है भाई, तो कितना मानसिक रूप से प्रताड़ित होगी। और ये दिखाता है कि किस पर कैसा हमारा समाज जो है, आ, क्या बोलते हैं हम, पितृसत्तात्मक समाज है, कि उसको उस महिला का मन है भी नहीं, अरे मन क्या कोई क्यों चाहेगा भाई। ठीक, तो ये सब बातें थी। तो बहुत ही अच्छा किया मेरे हिसाब से तो सुप्रीम कोर्ट ने, और आप भी इस बात को मानते होंगे। तो चूंकि आप लोगों में से बहुत लोगों को पता नहीं था, तो मैंने सोचा कि क्यों ना आप लोगों को एक छोटा सा वीडियो बनाकर इस चीज़ को समझाने का प्रयत्न करूं कि आखिर Two Finger Test होता क्या है और इसमें सरकार ने इसको बैन किया कि इसमें गलत क्या था। अच्छा तो कुछ हमको दिखाई नहीं दे रहा, अच्छा कि यही चीज़ दिखाई दे रहा है जो कि अधिकतर सभी देश मानते हैं कि भले हज़ार अपराधी छूट जाए, सौ अपराधी छूट जाए, लेकिन एक भी निर्दोष को सजा नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो आप इसके दूसरे चीज़ का उपयोग कीजिए ना भाई, कोई दूसरा चीज़ है। बहुत सी साइंस आज इतना आगे हो गया है और इतना साइंस आगे होने के बावजूद भी जब हम इस तरह का कृत्य करेंगे जांच करने के लिए, वर्जिनिटी टेस्ट के लिए, तो बहुत ही गलत है, अमानवीय है, जो कि मैं इसका विरोध करता था। और हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने बहुत अच्छा किया, इसको ख़त्म किया। तो दोस्तों मैंने आपको समझाने का प्रयत्न किया कि किस तरह से Two Finger Test होता है। अगर इसमें मुझसे कुछ गलती हो गई हो या कुछ शब्द ऐसे निकल गए हो मेरे मुँह से जो कि मुझसे नहीं निकलना चाहिए, तो उसके लिए मैं आपसे क्षमा मांगता हूँ। ठीक, तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका।